Hello friends, welcome back to Robin Mehta YouTube channel. मेरा नाम है Robin. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rank Math की General Settings के बारे में. Rank Math की General Settings में बहुत सी चीज़ें हम cover करने वाले हैं. तो चलिए, शुरू करते हैं. rank match की general setting पर जाने के लिए सबसे पहले आप rank match में जाएंगे उसके बाद general setting पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो option है वो है links का फ़स setting है strip category base अगर आप इस option को enable कर सकते हैं तो आप क्या करेंगे आप जो भी category आपने बनाई है वो आपकी post URL है उससे remove हो जाएगी पर इस setting को छेड़ने से पहले आप यह देख लें कि आपने जो URL का structure है वो क्या रखा हुआ है उसी structure को ही आप main माने और इस option को आप disable ही रहने दे वो option आपको कहां पर check करना है वो पहले देख लेते हैं उसके लिए आपको setting में जाना है और परma link पे इसको open कर लेना है तो मैं यहाँ पर परma link को मैंने open कर लिया अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमने URL का structure है परma category का name रखा है फिर post रखा है और इस feature को आप enable कर देते हैं तो यह क्या करेगा category को remove कर देगा तो इसको आपने देख लेना है कि आप category को रखना चाहते हैं यह नहीं रखना चाहते और URL का structure है आपने WordPress की setting में क्या रखा हुआ है इसके बाद है redirect attachment इसका मतलब क्या है जब भी आप कोई image अपनी website पे upload करते हैं तो उसका एक archive बन जाता है हम क्या चाह रहे है हम चाह रहे है कि वह जो image है वह आपकी उस post के अंदर ही दिखाई दे वह मैं आपको दिखाता हूं कैसे मान लीजे मेरे पास यह एक post है यह मैंने open की हुई है यह dummy post है ठीक है यहां पर एक image आ open करता हूं तो आप यहां पर देखेंगे कि WP content upload और फिर वह आपकी image आज आएगी ठीक है यानि यह image जो है हमारी अलग से इसका URL create हो रहा है यह common archive में नहीं जा रही यह redirect हो रही है तो अगर आप हमें क्या करना है SEO के लिए हम क्या करते हैं इसको all attachment को जो है उसी के लिए ए इस तरह समझना है कि आप जो भी redirect attachment है चाहिए वह image है चाहिए वह pdf है उसको आपने redirect करना है यानि इस feature को आप क्या रखेंगे enable रखेंगे इसके बाद है redirect orphan attachment अब माल लेजिए कोई ऐसी attachment है जिसका कोई भी parent post नहीं है parent URL नहीं है तो उसको क्या करेंगे हम एक किसी भी हम मा homepage पर redirect कर देगा ठीक है तो यह भी आप settings कर सकते हैं nofollow external links तो अगर आप सभी nofollow जो external links हैं उनको nofollow करना चाहते हैं तो आप इस feature को enable या disable कर सकते हैं enable करेंगे तो nofollow हो जाएंगे बड़ हम ऐसा नहीं चाहते हैं हम नहीं चाहते हैं कि जितने भी हमारे external links है वो nofollow कुछ links जो हैं हमारे वो follow भी होने चाहिए nofollow image file links अब कोई external image है उसको भी सभी images को हमने nofollow नहीं करना है तो अगर यहाँ पर आपने set कर दिया on तो जब भी आप image upload करेंगे तो वो by default nofollow हो जाएगी तो यहाँ पर हमें नहीं करना है हम post के अंदर जाकर ही उसको nofollow या dofollow अपनी new tab तो इसको आप enable रख सकते हैं क्योंकि यह जुरूरी है जो भी आप नया link open करेंगे या internal हो चाहिए वो external हो वो new tab के अंदर ही open होना चाहिए तो चलिए इसके बाद next option पे चलते हैं breadcrumb अब breadcrumb क्या होता है breadcrumb का मतलब है जैसे माल लीजे मैंने अपनी website के अंदर कोई एक post बनाई है उसको मैंने एक category में डाल दिया है ठीक है तो अब जब मैं उसको home page जब मैं उस post को open करने वाला हूं तो वो मुझे कैसे दिखाई देगी सबसे पहले home आएगा फिर वो category आएगी और फिर last में क्या आएगा उस post का नाम आएगा अब यहां पर देखिए अगर सब पहले आपको क्या चैक करना है पहले आपको यह चैक करना है कि कहीं आपकी थीम के अंदर ब्रेड करंब का option तो नहीं है अगर थीम का ब्रेड करंब का option ओन है तो फिर इसको ओन करने की जुरूरत नहीं है तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं मैं इसको save changes कर लेता हूं यहाँ पर हम जो है वो थेम यूज कर रहे हैं blocksy ठीक है तो blocksy थेम के अंदर breadcrumb का ओप्शन कहा है पहले हम वो देख लेते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पर blocksy में appearance में गए हम ठीक है customize में गए यहाँ general पर click करेंगे और उसके बाद यह breadcrumb का जो option है इसको open करेंगे सबसे पहले यहां देखिए यह by default इसका breadcrumb का option जो है own है यानि कि अभी जो है theme का जो breadcrumb है वो own है वो कैसे है तो मैं एक बार यह page open कर लेता हूँ और यहां पर आप देखेंगे यह home आ रहा है news आ रहा है और फिर इस post का नाम आ रहा है तो अभी जो यह breadcrumb दिखाई दे रहा है वो हमारा theme का by default जो है वो है ठीक है अगर आप rank math का breadcrumb यूज करना चाहते है तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ तो यह जो option है वो हर theme के अंदर अलग-अलग मिलेगा आप जो भी theme यूज कर रहे है उसका breadcrumb का option आपको check करना पड़ेगा जैसे कि अगर आप generate press यूज कर रहे है तो उसमें यह option नहीं होगा वहाँ पर आप rank math का breadcrumb यूज कर सकते हैं ठीक है तो उसके लिए हम मैं rank math का breadcrumb जो है वो इसके अंदर insert करने वाला हूँ ठीक है तो हम क्या करते हैं हम वापिस आते हैं rank math पर पहले क्या करना है आपको पहले इसको आपने enable कर लेना है जब अब इसको enable करेंगे तो यह सारी settings है मतलब breadcrumb के बीच में क्या आना चाहिए यह वाला sign आना चाहिए यह वाला sign आना चाहिए homepage आना चाहिए यह नहीं आना चाहिए homepage का label क्या होना चाहिए homepage का link क्या होना चाहिए ठीक है prefix archive का format तो यह सारे format बेस है यह आप चेक कर सकते हैं अब जो मेन चीज है वो यह है कि आपको इस कोड को है प्लेस करना है अभी देखिए अगर आप कोई और थेम यूज कर रहे हैं तो इस कोड को आप कहां पर पेस्ट करेंगे टेंपलेट.php फाइल में आप इसको प्लेस कर देंगे बट क्योंकि मैं यहां पर ब्लोक सी यूज कर रहा हूं तो उसके अंदर थेम एडिटर का ओप्शन हमारे पास नहीं है तो हम क्या करेंगे हमारे पास एक सेकिंड ओप्शन भी है हमारे पास यह शोट कोड है रैंक को ओपन कर लेते हैं तो यह पोस्ट ओपन होगी अब मैं यहां पर क्लिक करता हूं ठीक है अभी यहां पर हम क्या करने वाले हैं हम एक शोट कोड का जो है ब्लोक लेने वाले हैं तो शोट कोड के लिए आपको क्या करना है जैसे यह आप शोट कोड लिखेंगे तो आपका यह आ जाएगा, ऑपन हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर वह जो code आपने वहां से लिया था, उसको paste कर देना है, ठीक है, तो यह paste कर दिया, अब मैं इस page को जो है update कर देता हूँ, और इस post को हम open कर के देख लेते हैं, अभी देखिए, यहाँ पर वो जो आपको कहां से change करना है वो आप यहां से change कर सकते है अब दिखे जैसे मैं यहां पर यह वाला जो pipe का sign है उसको enable कर दिया ठीक है अब मैं इसको एक बप New Save changes करता हूँ ठीक है और इस page के हम क्या करते हैं एक बार refresh कर लेते हैं हम ने इसको refresh किया, अब यहां बर pipe आ गया है, ठीक है, तो यह पूरी ब्रेड क्रम की settings है, वो यहां से आप change कर सकते हैं, ठीक है जी, तो यह करने के बाद next option पर हम चलते हैं, next है webmaster tool, ठीक है, तो सबसे बहले वीडियो में जो हमने यह cover किया था कि आपको rankmat को install कैसे करना है, तो उस installation के process में हमने GSC का जो verification है, वो कर लिया था, लेकिन मान लीजिए कि आपने rankmat का जो उनकी official website है, उस पर आपने login नहीं किया है, ठीक है, हम नहीं करना चाहते है, ठीक है, क्योंकि Gmail ideal यूज करनी पड़ेगी, बट हम यहां पर हम क्या चाहते हैं, हम manual तरीके से GSC का verification करना चाह के ऐसे हैं, मैं आपको बतादेता हूं, तो जैसे हमने यहाँ पर GSC open किया, अब यहां पर यहां पर इसको और आड करता हूं, मैं वैसे ही कोई ABC लिग देता हुं इसके बाद ठीक है, और इसको वैसे ही हो जाएगा क्योंकि यूडरल परिफिक्स है, जितने भी इसके बाद की चीजे हैं वो by default हो ही जाने वाली है तो हम क्या करते हैं इसको abc.subdomain की तरह से add करते हैं एक बार ठीक है यह होगा नहीं क्योंकि हम basically main domain पर कर रहे हैं लेकिन मैं आपको बताने के लिए इसको कर रहा हूँ तो अभी के लिए हमें क्या करना है html file वाले option पर नहीं जाना है ठीक है आपको html tag वाले option पर जाना है और इस code को यहां से copy कर लेना है ठीक है आपने आप कोई भी plugin यूज़ कर रहे हो तो उसके अंदर आपको यह code copy करना है चाहिए use कर रहे हैं उसमें भी यही same process है और इस code को copy करने के बाद यह जो google search console है यहां पर जाकर उसको paste कर देना है ठीक है और बाद में क्या कर देंगे इसको हम save changes कर देंगे यह होगा नहीं क्योंकि यह हमारी main domain है और वहाँ पर हमने एक जो है क्या डाला है सब domain डाला है लेकिन आपको बताने के लिए मैंने किया है क्योंकि यहां पर तो already verification हो रखा है तो यहां पर जो verification को मतलब नहीं बनता है ठीक है लेकिन verification अगर आपने करना है तो इस तरीके से आप verification कर सकते हैं अब similarly यह तो हो गया हमारा Google के लिए कि बिंग में करेंगे तो वो code आप यहां पर place करेंगे बाइदु में करेंगे यहां करेंगे यंडिक्स में करेंगे पिंट्रेस्ट में करेंगे इसके अलावा भी नोटन या फिर कोई और custom tags हैं तो वह सारी आप यहां पर एंटर करके verification कर सकते हैं तो verification के दो तरीके हो गए है एक तो आप अपना जो है Google का account को connect कर ले या फिर आप इस तरीके से verification कर सकते हैं ठीक है जी उसके बाद others में क्या है headless CMS support headless CMS के अंदर हमें ज़्यादा जाने की जुरुत नहीं है लेकिन मैं आपको बता देता हूँ headless CMS में क्या है आप back end पे CMS यूज कर रहे हैं लेकिन front end पे आप data को fetch करने के लिए API का use कर रहे हैं तो अगर आप वो सारे options को enable करना चाहते हैं तो यहां से कर सकते हैं बट हमें इसके अंदर उसकी कोई जुरुत नहीं पढ़ने वाली है अच्छा दूसरा option क्या है अगर आप SEO का score अपने visitors को भी दिखाना चाहते हैं तो इसको आप open कर लें बट यह हम नहीं चाहते हैं हम back end पे ही सब data रखना चाहते हैं ठीक है RSS before content और RSS after content अगर कुछ add करना चाहते हैं तो आप इन options के तुरू add कर सकते हैं बट वो भी हम नहीं करने वाले हैं तो इसलिए इसको others में रखा हुआ है ठीक है अब इसके बात क्या है edit robot.txt अब अगर आप robot.txt को edit करना चाहते हैं तो आप इस option से कर सकते हैं robot.txt डीटेल में हम किसी और वीडियो में cover करेंगे बट इस यहां पर मैं आपको बता दूँ robot.txt का का काम क्या है google के crawlers को बताना या उनके robots को बताना कि किन pages को crawl करना है और किन pages को crawl नहीं करना है तो यहां पर देखिए हमने site map को add किया हुआ है अभी यह option not right table आ रहा है क्योंकि हमने इस website को अभी index में नहीं डाला है वो option कहां से आता है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर सबसे पहले आपको setting में जाना है और फिर reading में जाना है reading में जाने के बाद आप यहां पर देखिए search engine visibility को हमने discourage किया हुआ है अभी हम इस site को index नहीं करना चाहरा है क्योंकि हम इस पर क्या कर रहे है work कर रहे है ठीक है इसको demo purpose के लिए भी use कर रहे है तो इसलिए हमने इसको क्या किया हुआ है discourage किया हुआ है लेकिन आपको जो यहां पर यह option enable मिलेगा आप क्या कर सकते हैं मैं आपको इसके अंदर एंटर कर सकते हैं दाकि जो crawler है वो सबसे पहले site मैं पर जाए और site map का मतलब क्या होता है आपकी पूरी website के इतने भी pages है या post है वो सारी उसको मिल जाए ठीक है उसी तरह से htaccess file है तो यह file भी आप यहां से edit कर सकते हैं अभी यह not write table है क्योंकि हमने उसको disable किया हुआ है ठीक है तो यह option आपको इसके अंदर मिल जाएंगे blocks में क्या है अगर आपका जैसे मैं लो मैंने हमने table of content का एक plugin install किया हुआ या table of content हमने डाला है ठीक है तो उसके ऊपर title पर क्या आएगा वो यहां पर आप लिख सकते हैं जैसे मैं आप पर index भी लिख सकता हूँ table of content भी लिख सकता हूँ अब वहां उसमें जो list आ रही है वो number list आए 1,2,3,4 आए या unordered list आए या bullet form में आए तो वो आपको यहां से decide करना है ठीक है उसमें कौन-कौन सी headings आए महां लीजे मैं H3 को उसमें नहीं रखना चाह रहा मैंने अपने page पे H2, H2 रखा और H3 रखा या H4 रखा H4 को हम उसमें insert नहीं करना चाहत दे तो आप यहां से उसको check कर सके उसको यहां से हटा सकते हैं exclude कर सकते हैं ठीक है उसके बाद है content AI content AI हम cover करेंगे लेकिन यहां पर जो है उसका content AI का जो मलब पूरी website के लिए जो एक global feature है वो set होने वाला है सबसे पहले अगर आपको अपना country select करना है माली जे मैंने यहां पर क्या select कर दिया United States अगर हम यहां पर select कर लेते हैं तो अब हमारा जो content AI जो लिखने वाला है content वो US के हिसाब से लिखने वाला है ठीक है tone यहां पर हमने formal select किया तो सभी में by default formal आईगे आप उसको change कर सकते हैं audience यहां सर आप define कर सकते हैं कि आप किस audience को address करना चाह रहे हैं यहां पर देखे gardeners हैं ठीक है तो अगर आपकी website gardening पर है तो आप यहां पर gardener set करके रखते हैं क्योंकि जितना भी आपका content होगा वो gardeners के लिए होने वाला है healthcare के लिए parents के लिए pet owners के लिए तो यह सारे options आप यहां पर set कर सकते हैं audience को पहले से ही अचा आपकी English कौन सी होनी चाहिए तो यह important चीज है अगर आप US के लिए लिख रहे हैं तो आपको US English select करना है अगर आप इंडिया या UK के लिए लिख रहे हैं तो आप UK select कर सकते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा सा difference होता है हलका सा color या color की spelling में difference होता है तो वो आप यहां पर select कर लें ठीक है आप कहां पर उसको enable करना चाहते हैं तो post और pages पर हम content AI को enable करना चाहते हैं ठीक है तो यह सारी settings आप यहां से कर सकते हैं next है 404 monitor 404 monitor हम ऐसे कई बार cover कर चुके हैं कि आपका बताएगा आपको कौन से pages जो हैं आपके 404 में हैं अचा simple और advance में फरक क्या है advance के अंदर वो आपको referr भी बता देगा यानि कि आपने किस page में उस 404 का link डाला हुआ है है ना जब आपको वो पता चल जाएगा तो आपको वो link हटाना पड़ेगा जब आपको link हटा देगे तो बाद आपको 404 की error अपने आप ही remove हो जाएगी ठीक है तो simple और advance है कितने लोग रखना चाहते हैं यानि कि कितने pages तक आप रखना चाहते हैं 100 pages तक का record रखना चाहते हैं 200 तो वो depend करता है ठीक है exclude path आप चाहते हैं कि यह वाला path जो है वो check ना करें उसको छोड़ दे क्योंकि वो मैंने by default ही रखा हुआ है खुद से रखा हुआ है ठीक है तो exclude कर सकते हैं ignore query parameter अगर आप इसको on करते हैं तो question mark के बाद का जो हिस्सा है उसको वो उसमें नहीं लेगा तो जैसे आपने मान लीजे कोई मान लीजे आप URL parameter set करते हैं कि मेरा जो ट्राफिक कहां से आ रहा है तो हो सकता है वो भी 404 में चला जाए कभी तो वो आप यहां पर ignore कर सकते हैं बता सकते हैं कि उसको छोड़ दो question mark करा जाता है तो उसके बाद के parameters को आप छोड़ सकते हैं ठीक है उसके बाद है redirections की setting first option है debug redirection मतलब यह check करेगा कि आपका जो redirection है वो सही है या नहीं है ठीक है तो इसको enable या disable कर सकते है fallback behavior तो अगर कोई page 404 है तो वहां पर वो क्य दिखाएगा माल लीजिए मैंने जैसे यहां पर यह एक page open किया ठीक है मैंने यहां पर ABS लिख दिया ठीक है तो अभी क्या आ रहा है by default यह page आ रहा है यह 404 अपको जो display हो रहा है लेगिन अगर हम यहां पर home page select कर देते हैं और इसको save कर देते हैं और फिर अब इस page को ABS को हम refresh करते हैं तो आप देखेंगे कि यह home page पे चला जा रहा है तो आप यहां पर कोई custom page भी बना कर और वो यहां पर enter कर सकते हैं custom redirection में मतलब आप अलग से 404 page बनाए और उसका URL यहां पर enter कर दे जब भी 404 की issue होगा तो वहां पर वो page दिखा है जैसे आपने कहीं पर देखा करना है permanent redirection 301 है temporary redirection 302 है या फिर इसके अलावा यह भी सारे जो redirection के टाइप है तो आप यहां पर 301 permanent move select करके छोड़ सकते हैं और पोस्ट redirect और पोस्ट redirect का काम क्या है आपको इसमें खुद से री डारेक्शन नहीं करना है यह जब भी आपने किसी पोस्ट का URL चेंज किया तो यह अपने आप से उस page को क्या कर देगा री डारेक्ट कर देगा ठीक है आपको यहां पर कस्टम री डारेक्शन में कहीं पर भी आपको यह री डारेक्ट करके दे देगा तो यहां पर आपको क्या करना इन सारे चेंजिस को सेव कर देना है इसके बाद next settings है analytics तो अगर आपकी website GSC में submitted है तो आपकी website यहां पर जो ह कर सकते हैं और उसके बाद यह third option है यहां पर आपका data stream में आ जाएगा shout and rise जो भी हमने पहले select किया था तो analytic code है वो installed है यह जो feature है यह pro के feature है ठीक है तो आप इसको क्या करें save कर दें इसके बाद जो है adsense वगरा है यह सारा pro का है ठीक है database कहां तक रखना है email के report अगर आप email ID पर लेना चाहते हैं तो आप यहां पर इसको on कर दे email frequency को आप chain नहीं कर सकते बट इसको on करके आप email की report अपनी email ID पर ले सकते हैं तो यह हमने जो है general settings को cover कर लिया है तो दोस्तों मिलते है next video में करें करें है तो 5